तो काफ़ी स्टूडेंट्स का मेरे पास मैसेज आ रहा है कि सर जो पहले आईसीएआई के जो न्यू कोर्स के अंदर निगेटिव मार्किंग का कंसेप्ट था कि आईसीएआई कह रही थी कि निगेटिव मार्किंग आएगा पॉइंट टू फाइव आपके एक्स्ट्रा मार्क्स कटेंगे अगर आपका एमसीक्यू रोंग हो जाता है। तो क्या सर प्रोस्पेक्टस में सर हमें कहीं नहीं दिखा, लेकिन हाँ कुछ पॉइंट्स में दिखा कि आपके इंटर और फाइनल में आपके एमसीक्यू जो हैं वो आपके क्या रहेंगे, एफएक्यू के अंदर लिखा है आपके एमसीक्यू में कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी इंटरमीडिएट और फाइनल में। तो ये कंफर्म्ड है, न्यूज़ है, राइट। इसमें किसी भी तरह का को, कोई भी मिथ नहीं है, अपने माइंड में मिथ मत बनाओ। और बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो मेरे को मैसेज भेज रहे हैं कि सर ये कंफर्म्ड है क्या कि एमसीक्यू में कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है, तो that absolutely confirm. ICAI ने अपने एफएक्यू में स्पेसिफिकली बताया आपको कि इंटरमीडिएट के एग्जाम्स में और CA final के एग्जाम्स में किसी भी तरह का, का कोई भी निगेटिव मार्किंग का कंसेप्ट नहीं है। तो ये गुड न्यूज़ है, न्यू कोर्स के अंदर आपको एडवांटेज मिल रहा है कि जहाँ पे एक निगेटिव मार्किंग रहती है तो उसमें बहुत ज़्यादा मार्क्स डिडक्ट हो जाते हैं, हमारे पॉइंट टू फाइव मार्क्स हर एक एमसीक्यू में आपके एक्स्ट्रा डिडक्ट हो जाते हैं। तो एट द सेम टाइम अभी आपका कोई भी एमसीक्यू में निगेटिव मार्किंग नहीं है। Hope so you found this video is very informative. तो कंफर्म्ड है, राइट। चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा and press the bell icon. और भी चीज़ें मैं ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें आपको बताता रहूँगा, आपके सारे के सारे डाउट्स छोटी-छोटी क्लिप्स में आपके रिजोल्व करता रहूँगा। चलिए thanks thanks a lot, thanks for watching this video, God bless all of you.